हे यूट्यूब जिसी संजीव एंड वेलकम प्यूम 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 चैनल टेक्यूनिक तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप Android TV के साथ स्क्रीन कास्ट कैसे कर सकते हो हाँ मुझे पता ही कि ये काफी इजी है फिर भी कुछ लोगों को नहीं पता तो ये वीडियो उनके लिए बना रहा हूँ तो स्टार्ट करने इस पहले जोनों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीस कर लीजिए और इस बेल वाला आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे आपको फीचर अपडेट्स मिलते रहेंगे और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगए तो प्लीस लाइक भी ज़रूर कर देना तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो स्क्रीन कास्ट करने के लिए दो मैथड हैं तो फर्स्ट मैथड उनके लिए जिनके पास वाइफाय राउटर है तो सबसे पहले आपके पास जो वाइफाय है आप उससे कनेक्ट कर लीजिए जैसे कि आप देख सकते हो मैंने भी अपने Wifi से connect कर लिया है वाइरस नाम है मेरे Wifi का और मैं इसे connected हूँ और सेम मोबाइल में भी उसी network से आप connect हो जाएं जैसे कि आप देख सकते हो इसमें भी मैं सेम वाइरस नाम के Wifi से connect हूँ तो अब हमारा mobile and tv इसकी network पे connected है उसके बाद आप अपने मोबैल में सेटिंग्स में जाओ फिर आपको यहाँ पर डिस्प्ले में जाना होगा फिर लास्ट में आपको का स्ट्रिंग का ओप्टन दिखेगा जैसे कि आप देख सकते हैं तो इसमें जाएंगे जैसे को आपको के टी-वी का नाम दिखने लग जाएगा आप उस पर जैसे टफ करोगे है तो आप जैसे कि देख सकते हो connect आने लग जाता है तो आप जैसे कि देख सकते और ये मेरा मोबैल तिवि के साथ कनेक्ट हो चुपाए स्कृन कश हो चुका है तो चली आप देखते की second method क्या है तो second method उनके लिए जिनके पास घर में wifi router नहीं है तो सबसे पहले आपको tv के wifi से connect करना पड़ेगा तो जैसा कि आप देख सकते हो मेरे tv का wifi का नाम है direct 70 bravia तो आपको इससे connect करना पड़ेगा तो जैसा कि आप देख सकते हो यह password माग रहा है तो इसका password देखने के लिए आपको tv के settings में जाना पड़ेगा मैं आपको बताओंगा कि कहां पर मिल जाएगा इसका password तो सकते पहले आप settings में जाओ फिर network में जाओ तो इस second number पर आपको wifi direct का option दिखेगा तो जाओ फिर wifi direct settings में जाओ यहाँ पर आपको नीचे दिखेगा show network SSID oblique password तो इसके आप क्लिक करोगे तो आपको आपके tv के wifi का password दिखने लग जाओ तो बस यही same password आपको mobile में डालना है आपके देख सकते हो मैंने अपने tv के wifi से connect कर लिया है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा direct 70 ब्राविया तो उसके बाद आपको same step करनी है आपको settings में जाना है then display में जाना है तो आपको last में होई cast का option दिखेगा उसमें जाना है तो यहाँ पर आपको आपके tv का नाम दिखने लग जाएगा बस इसके touch करना है और आपका screen touch हो जाएगा जैसा गया आप देख सकते हो एनेक हो गया टीवी से तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही था अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो like, share and subscribe जरूर कीजेगा तो मिलते हैं next video में अब तक के लिए बाए हुआ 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 है